नमस्कार फ्रेंड्स आप सभी का एक बार फिर से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है और आज की वीडियो में हम एक बार फिर से आप लोग के लिए लेके आये हैं प्राफिट लॉस एंड डिसकाउंट का नेक्स्ट टेन क्वेशन जो की आपकी यूजी सी नेट पेपर वन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा तेखिए हम आपको बता रहें कि अगर मैथमेटिक्स का पार्ट आप लोग मजबूत करते हैं प्रैक्टिस करते हैं करते हैं तो आप समझेए आपको 20 नंबर यहां पर मिलते हैं और 20 नंबर आपको कम से कम 6.5 परसेंट प्रोवाइट करते हैं ओवर आल में अगर 300 300 की बात करें मार्च का तो उसमें आपको यह 7 के पास पहुंचा देगा यानि 6 के उपर और 7 के पास तो यह बहुत ही important रहेगा portion क्योंकि exam जब दूर रहता है तो उसके पहले ही practice करना जरूरी होता है बढ़िया होता है क्योंकि last के दोर में आप लोग के पास time नहीं होता है बहुत सारा portion बचा होता है इसलिए हम starting में अपने channel के मादे हमसे mathematics के part पे discuss कर रहे हैं आप लोग के साथ तो चलिए आज के सबसे पहले question पे चलते हैं और question देखिए है एक दुकानदार 5000 रुपे किदर से वस्त को बेच रहा है और पहला जो article है वस्त है उस पे 10% का loss हो रहा है यहां पे हानी है और दूसरे जो product है article है वस्त है उस पे 10% का profit हो रहा है तो व्यापार यानी की business जो हो रहा है उसका कुल लाव यानी की profit या हान यानी की loss ग्याद करें तो देखे फिर से हम एक बार पढ़ दे रहे हैं कि एक दुकानदार 5000 रुपे प्रतिवस्त को इदर से दो वस्त बेचता है और पहले जो वस्त बेचता है उस पे 10% का loss होता है और दूसरे पे 10% का profit होता है तो पूरे व्यापार का प्रतिशत लाब या प्रतिशत हान जात करें तो देखे कैसे आप जानेंगे प्रतिशत लाब हुआ या प्रतिशत हान हुआ तो देखिए last way जब आप question को solve करेंगे और answer आएगा तो अगर answer में निकल के आए minus तो आप समझेगा loss हो रहा है और अगर निकल के आए plus तो आप समझेगा ये कि आपका profit हो रहा है तो minus आपको जानना है loss प्लस से आपको जानना है profit तो देखिए question में कहा गया है कि first जो आपका article है वस्तु है उस पे loss है आपका 10% second जो आपका article है वस्तु है उस पे profit है आपका 10% तो यहाँ पे percent profit and percent loss जब हम हमारे पास question में दोनों चीज रहेगा तो हमें क्या करना होगा हमें rule लगाना होगा एक नया new rule x minus y minus x into y upon 100 ओके 100 यहाँ पे करना है 100 तो यह आपका formula रहेगा अब आप इसमें सभी चीजों को रखेंगे और देखेंगे कि क्या निकल के आता है तो देखिए यहाँ पे 5000 का कोई दिक्कत नहीं है इसका कोई भी calculation में जब्रत नहीं है आपको बस यहाँ पे percent profit and percent loss का यह जो दोनों दिया गया है इसको ध्यान देना है तो आपका हुआ 10 minus 10 ठीक है आपका यह पहला 10 plus हो गया और second हो गया आपका 10 minus क्योंकि पहला आपका एक profit हो रहा है एक loss हो रहा है फिर आप यहाँ पे करेंगे minus 10 into 10 upon 100 जब यह आप करते हैं तो देखिए यह plus और minus यहाँ पे plus और minus यह वाले कट जाएंगे तो आपके पास सिर्फ minus 10 into 10 बचा तो जब आप directly इसको काट देंगे यहाँ से 0 से 0 और इसको 0 से 0 तो आपके पास minus 1 into 1 बचा तो आप जब इसको equal to करेंगे तो आपके पास आएगा minus 1 तो loss हुआ minus 1 का यानि कि minus 1 percent का हमें loss हो रहा है क्योंकि minus को हमने बताया था जब आएगा answer में तो वो आपका loss रहेगा अगर plus होता तो आपका वो profit होता तो यहाँ पे ये चीज़े निकल के आगई और देखिए minus और आपका plus जब आपस में calculate करते हैं तो जो निकलता है वो होता है minus ठीक है आपको ध्यान देना ही जैसे माल लेजे minus 1 था और into plus आपका 1 था इसको जो हमने calculation किया तो minus निकल के आएगा ठीक है ये plus आप कहीं फूल के मत कर देजिएगा इसको ध्यान रखिएगा आगे तेखिए अब next question पे चलते हैं question number है 12 कहा जा रहा है कि एक दुकानदार यहाँ पे 7777 रुपए की दर से 2 box आपका सिब बेचता है सिल करता है पहले पर 25% का profit हो रहा है and second पे 25% का loss हो रहा है तो व्यपार का love या हान निकालिए तो यहाँ पे वही चीज आपको करना है बड़े आराम से देखिए हम answer बता दे रहे हैं but आपको इसको लगाना है और लगाके देखना है कि कैसे होगा देखिए इसका answer निकल के आएगा आपका minus 6.25% minus 65 आपका 6.25% तो आपको हम rule बता दें एक बार फिर से जब आप percent profit and percent loss दोनों question में पाएं तो आप क्या करिएगा आप करेंगे x minus y minus x into y upon 100 ये आप लगाईएगा उसके बाद आपका answer निकल जाएगा तो ज़रूर इस question को solve करें क्योंकि ये question same to same previous question पे है तो इस पे हम discuss नहीं करेंगे question में कहा गया है कि जब 12 article यानि कि 12 वस्तुओं का cost price 16 वस्तुओं के यानि 60 article के selling price मुल्य के equal हो बराबर हो तो percent हान क्या होगा profit loss पूछा जा रहा है क्या होगा तो देखिए यहाँ पे question में दिया गया है कि 12 जो 12 वस्तुओं का यहाँ पे article का cost price जो है वो है आपके 16 article के selling price के बराबर तो फिर percent loss आपको निकालना है तो यहाँ पे यहाँ पे 16 आपका यहाँ पे आजाएगा 16 माइनस आपका होगा यहाँ पे 12 और upon आप करेंगे cost price ज्यानि 16 क्योंकि यह बताया जा रहा है यहाँ बारह वस्तुओं का क्रेमुल तो यहाँ पे 16 कर देंगे into हम करेंगे 100 ठीक है देखी यह जो 16 कहा जा रहा है यहाँ आपका cost यहाँ बन जा रहा है क्योंकि इसको solve जरू करिएगा 16-12 upon 16 into 100 तो इसको आप solve करेंगे तो निकल के आगा आपका 25% का loss हो रहा है अब चलते हैं next पे देखिए question हाँ आपका 14 आपका 14 नमबर का question में है जब 25 वस्तूओं का क्रेम मुल्य 20 वस्तूओं की विक्रेम मुल्य के बराबर हो तो प्रतिसत लाब क् तो यहाँ पे देखिए 25 यहाँ पे CP है and 20 यहाँ पे SP है तो आपको यहाँ पे निकलेगा 25 minus 20 upon 20 into 100 तो इकल तो निकलेगा तो यह आपका 25% यहाँ पे profit होगा क्योंकि लाब पुछा गया है profit तो 25% का यहाँ profit हो रहा है पीछले question में loss हो रहा था तो बस ऐसे ही आपको आसानी से question का answer निकलना है देखे question है next आपका कि एक वस्त को एक हजार 1000 रुपए में सिल किया जा रहा है यानि कि सिल बेचकर कमाया गया लाब उसी वस्त को 8000 रुपए में बेचकर हुए हान के बराबर है तो वस्त का लागत मुल्य बताइए यानि वस्त का cost price पूछा जा रहा है तो देखे जब ऐसा question आए तो बड़े आराम से आप cost price निकालने के लिए CP निकालने के लिए आप करिएगा जो selling price आपका 1 है प्लस करिएगा selling price 2 है अपान करिएगा 2 इससे आपका निकल जाएगा यानि कि cost price जब आप निकालेंगे तो 1000 जो पहला है यहाँ पे selling price प्लस 800 जो second selling price है अपान करिएगा 2 तो इसको जो आप solve करेंगे तो आपका सीधे का सीधे निकल के आएगा 900 ठीक है यहाँ पे 900 निकल के आपका आज आएगा अब चलते हैं next question पे question देखिए और बहुत हमें लगता है आज की वीडियो का सबसे best question यह रहेगा क्योंकि थोड़ा सा यह अच्छा question है आप लोग के net के हिसाब से देखिए question में का आगया है एक वस्त को पंद्रह सव रुपए में बेचने पर होने वाला लाब उसी वस्त को 800 रुपए में बेचने पर होने वाली हानिका शोल गुना है 16 गुना है 16 टाइम्स जदा है यदि 15 परसेंट का लाब अरजित करना हो तो उसे कितना मतलब कितने रुपए में सिल करना होगा बोला जा रहा है कि एक आईटिकल है उसको 1500 रूपीज में सिल करने पे होने वाला profit उसी वस्त को अगर 800 रूपीज में सिल किया जा है तो उस पर होने वाला हानी का जो loss है उसका 16 time more है और बोला जा रहा है इफ यद 15% का profit earn करना हो तो उसे कितने रूपए में सिल करना होगा तो सबसे पहले हमें क्या निकालना होगा cost price निकलना होगा क्योंकि तभी हमें पता चलेगा कि कितने प्रस्त में हम बेचेंगे मतलब कितने रूपए में बेचेंगे तो हमें 15% का लाब होगा तो देखिए सबसे पहले हमें क्या करना होगा cost price देखना होगा तो cost price जब है नहीं हमारे पास एक selling price ये है और एक selling price ये है बताए गया है और पहले पे बेचने पर हमें लाब हो रहा है और second pay बेचने पे हमें loss हो रहा है मतलब हा नहीं हो रही है तो हमें cost price नहीं दिया है तो माना cp equal to x यानि cost price हमने माल लिया X है ठीक तो पहले के लिए जो SP है आपका वो है selling price 1500 और profit की अगर बात करें तो पहले में हमें profit हो रहा है 1500 पे तो हम क्या करेंगे profit equal to करेंगे profit जब होता है तो यानि हमारा selling price जादा होता है और cost price कम होता है तो SP माइनस CP और जब हम ये करेंगे तो हमारे पास क्या निकल के आएगा हमारे पास निकल के आएगा 1500 माइनस X भाई देखिए यहाँ पे SP तो हमारा यहाँ पे SP तो 1500 है और हमारा CP है जो वो X हमने माना है तो ये हमें मिल गया एक समी करण अब second हमें क्या है second वाला जो देखिए यहाँ पे 8000 sorry 800 की बात है 1000 नहीं sorry तो यहाँ पे second हमारे पास SP है आपके पास 800 और CP हमारे पास कितना है हमारे पास CP है X तो यहाँ पे loss की बात की गई इतने पे बीचने में loss हो रहा है तो जब loss होता है तो हमारा CP जादा होता है और minus SP हमारा कम होता है तो यह जो हम करेंगे तो हमारे पास क्या निकल के आएगा हमारे पास X यानि cost price X था और –800 यह हमारे पास एक समीकर निकल के आया, दो हुआ, तो देखे यह आपका हो गया profit और यह वाला हो गया आपका loss का, ठीक, तो अब हम इसको रफ करते हैं और इससे आगे अब चलते हैं, देखे अब हमारे पास जो निकल के आया, वो हुआ, देखे यह profit और equal to loss, यह करना है क्योंकि कहा गया है, question में कि 800 रुपे, यानि कि 1500 रुपे में जब बेशनता है, तो उसको लाब होता है, और उसी वस्त को 800 रुपे में बेशता है, तो उसको हान होता है, पर हान जो होता है, वो 16 गुना होता है, वो जो लाब है, उसका यहाँ पे 16 गुना बताया रहा हो रह यह हमारे पास फर्स समी कर रहा है 1500-X इकल टू हम करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे 16 16-16 तो 16 और X-800 यह आपको करना है देखिए अगर आप पेपर और पिन से इसको लिख लेंगे तो थोड़ा सा पहतर रहेगा आपके लिए क्योंकि इसने जुगा क्वेशन अगर एक्जाम में आए तो आराम से आप कर लेंगे तो देखिए यहाँ पे आपका समी करन हमने दोनों रखा प्राफिट के लिए और लॉस के लिए जो बना और जहां हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आएगा देखिए 1500-X एकल टू यहाँ पे 16-X होगा और माइनस होगा आपका 10,400 क्योंकि आप इससे गुड़ा कर देंगे 16-8 का तो आपका 10,400 निकल के आएगा यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा तो यह देखिए अब हम इसको 1500 और 10,400 को जब एड करेंगे तो हमारे पास 11,900 आता है और जब हम इकल टू करेंगे इधर तो यह X और यह X मिलके आपका 1X जादा हो गया तो यहाँ पे 17X हो गया 16X था यह X यहाँ पे गया तो यह प्लस हो गया और यह हो गया 17X तो जब हम यहाँ पे x बराबर करेंगे तो 11,900 अपन हम 2 कर देंगे और जब हम equal to करेंगे इसको काटेंगे तो हमें पास 700 निकल के आएगा ठीक है? सोरी यहाँ पे 2 नहीं करेंगे हम 17 कर देंगे सोरी यहाँ पे मेरा mistake है फिर से हम कर दे रहे हैं देखिए X equal to हमारा होगा 11,900 upon 17 क्योंकि हमारा जो X को हमने जब add किया तो 16X तो यहाँ पे 16 गुना था ही तो हमारे पास 17 आया था जब जुड़ा था एक X profit वाला तो यहाँ पे यह जब हम करेंगे तो हमारे पास निकल का 700 क्योंकि इससे जब हम काटते हैं तो 7 time में कर जाता है और 00 बच जाता है तो 700 हमें निकल क्या है X को हमने क्या माना था हमने माना था cost price माना X तो X equal to यहाँ पे 700 जब हुआ तो इसी के अधार पे हम निकालेंगे आपका 15% का लाब अर्जित करने के लिए कितनी रुपए पे तो percent जब हम profit देखना है तो 700 तो निकला ही इन्टो हम कर देंगे 115 कर देंगे 115 कर देंगे upon करेंगे हम यहाँ पे 100 कर देंगे ठीक? तो यहाँ पे आपका निकल के आजाएगा कितना? आपका निकल के आएगा sorry थोड़ा सा कोई button click होने पे थोड़ा सा सब rough हो गया तो देखिए जो निकल के आएगा वो होगा आपका 805 रूपीज ठीक है तो हम फिर से बता दें 805 रूपीज देखिए लास्ट क्या था लास्ट वाला थो सीन हट गया यहाँ पे 700 इंटू 100 15 क्योंकि 15% का हमें लाब अरजित करना था तो 100 में हमने 15 को जोड़ा और upon 100 कर दिया तो जब हम इसको काटेंगे और इस फिर काटेंगे तो जो यहाँ पे calculation होगा तो यहाँ पे आपका 805 निकल के आएगा यानि की 805 रुपे में हम अगर उस article यानि वस्ट को बेशते हैं तो हमें 15 यानि 15% का लाब होता है तो रेखिए यह series पूरा का पूरा पूरानी question पे ही best था तो हम इसलिए आपको सभी छोटी छोटी जो calculation था जो rule था उस पे हमने आपको बार-बार question कराया है ताकि जब बड़े question दे जाते हैं तो उसी question के base पे आप आगे बढ़ते हुए निकालते हैं answer को तो चलिए next question पे चलते हैं देखिए question है थोड़ा new type का बोला गया है कि एक वस्तु का लागत मुल्य तथा विक्रे मुल्य का अनुपात आठ अनुपात 11 है तो percent लाग आपको गयाद करना है देखिए question में कहा गया है फिर से repeat कर दें कि एक article का जो cost price है CP है तथा उसका selling price जो विक्रे मुल्य है उसका ratio आपका 8 ratio 11 है तो लाग गयाद करिए तो यहाँ पे बड़ा आराम से आप देखेंगे कि यहाँ पे कहा गया है कि CP cost price है आपका 8 and SP आपका है 11 और जब percent profit की बात करेंगे तो यहाँ पे 11 minus 8 कर देंगे upon करेंगे यानि 8 करेंगे क्योंकि आपका 8 आपका cost price है into आप कर देंगे 100 तो जब आप solve करेंगे इकल टू होगा 3 upon 8 into 100 इसको करेंगे और जब आप इसको solve करेंगे तो आगे आएगा आपका 3000 upon आपका 8 और जब इसको को आप काटेंगे तो आपके जब निकल के आगा 375 ठीक है 375 इसका answer आएगा तो 375 परसेंट आपका यहाँ पे लाप राप्त हो रहा है ठीक है तो यह आपका निकल के आया answer देखें next question है कि 8 वस्तों की लागत यानि की क्रेब मुले 10 वस्तों के विक्रेब मुले के बराबर है तो percentage loss या percentage profit याद करें तो देखें इस question को बिल्कुल हम नहीं कराएंगे क्योंकि इस पे हमने आपको अभी question करा दिया है तो इसको आपको selfie क्या करना है आपको लगाना है और देखें इसका अगर हम कहें तो answer जो आएगा 20% आएगा और ये किस में आएगा ये आपको बताना है और हम बता दें कि अगर आपका 20% नहीं आ रहा है तो चरह हमें भी बता दें कि हमारा कहीं answer गलत तो नहीं आपको हमने provide कर दिया तो चलिए अब next question पर दोते हैं question number है आपका 19 देखिए better question है new type का question है हमारे वीडियो का और कहा गया है यदि 20 रुपे में 10 वस्तों को खरीद के उन्हें 10 रुपे में 20 वस्तों की दर से बेचा जाए तो प्रत्सत लाब ग्याद करें या प्रत्सत हान ग्याद करें तो यहां पे देखिए question दिया गया है कि यदि 20 रुपीज में 10 आर्टिकल आप purchase करते हैं cost price है आपका और उनको 10 रुपीज में आप 20 आर्टिकल की दर से उसको sell करते रहे हैं यानि selling price यह हो गया आपका तो आप percentage loss या percentage हान ग्याद करें तो सबसे पहले आपको याद रखना होगा कि जब profit की बात की जाए तो profit कब होगा जब आपका selling price ज़ादा होगा और cost price कम होगा और आपका loss कब होगा loss तब होगा जब आपका cost price बड़ा हो और selling price जो SP है वो छोटा हो या कम हो तो इसके लिए हमें यहाँ पे देखिए क्या करना होगा देखिए हमारे पास rupees की बात करते हैं rupees हो गया और यहाँ पे वस्त होगा article है यह हम दो group बना लेते हैं तो कहा गया question 20 रुपे में 10 वस्तू को यहाँ 20 रुपे है और 10 article है पहले को हमने लिखा और second कहा गया है उन्हें 10 रुपे में 20 वस्तू की 10 से बेचा गया दूसरा है आपका 10 रुपे में 20 वस्तू को बेचा गया तो हमारे पास यह हो गया CP cost price और यह हो गया हमारे पास SP selling price क्योंकि यह देखिए इस से हमें calculation यहाँ पे करना है और इसको हमें यहाँ पे multiply करना है ऐसे cross चलेगा तो जब यहाँ पे 20 into 20 हम कर देंगे ठीक है तो यह cost price रहेगा और यहाँ पे 10 into हम 10 करेंगे तो यह हमारा selling price रहेगा अब देखिए यहाँ पे 20 into 20 करते हैं तो 400 आता है और अगर 10 into 10 करते हैं तो 100 आता है तो यहाँ पे CP देखिए बड़ा है CP cost price ज़ादा है 400 है कितना 300 बड़ा है आपके selling price दे तो यानि आपने कम में वस्त को बेज दिया यानि कि आपका loss हो गया तो अब आपको पता चल गया होगा कि यहाँ पे loss हुआ और loss, percent loss निकालने के लिए क्या करना होगा CP minus SP अब देखिए फिर से हम कर रहे है percent loss equal to CP cost price हमने कहा बड़ा होगा minus SP selling price upon CP into आपका 100 तो यहाँ पे आपका हमने कहा कि 400 से आपको minus करेंगे 100 तो आपके पास 300 निकलेगा upon cost price जो था 400 into यहाँ पे 100 करेंगे और directly इसको अगर आप यहाँ पे काटते हैं तो आपके पास इसको काटने के बाद जो बचेगा वो होगा आपका 75 percent ठीक है 75 आता है तो यहाँ पे 75 percent क्या हुआ 75 percent का loss हुगा आपका ठीक है तो आसा करते हैं आपको question का answer समझ में आ गया होगा और formula भी आपको समझ में आ रहे होंगे और हम आपको यह बता दें कि देखिए अगर आपको हमारे वीडियो से कोई problem हो कोई समस्या हो कि आपको समझ नहीं आ रहा है या लिखने में कोई दिक्कते हो रही है तो हम improve करना चाहते हैं अपने वीडियो को और बेटर बनाना चाहते हैं तो उस पे आप suggest जरूर करिए और next question देखिए 20 number का है कि 5 rupees में 6 candies की rate से टाफियों को खरीदा गया और 6 rupees में 5 candies की rate से बेचा गया तो percent love या percent आपका profit या percent आपका loss निकाले तो इसका हम answer जरूर आपको नहीं बताने वाले हैं क्योंकि आपको इसका answer self निकालना है तभी पता चलेगा कि आपको सौंज में आ गया तो चलिए friends हासा करते हैं आज की वीडियो में बहुत सारा आपको knowledge मिल गया होगा और जब तक की नेक्स वीडियो नेक्स अब्डेट नहीं लाते हैं तब तक क्लिए thanks for watching educational channel और आपका दिन बहुत बहुत सुभ हो आपको और दो यहा हो